स्थागत है आपको अमरे यूट्यव चानल में तो आज की वीडियो में देखेंगे सोसल साइंस का पहला सेट जहारखन्ड बोर्ड मोडल पेपर तर्मटो का पहला सेट दित्य साधिक परिक्षा 202122 पहला सेट सोसल साइंस का साइंस का तीन सेट हो गया है सब्सक्राइब दो दिन के अंदर आपको सारा सब्सक्राइब करा देंगे तो चलिए शुरूर करते हैं सब्सक्राइब दो च solaiser रST गाएगा मंड विस्व का अधोग के नना अध्रिफ यूग भुगल में रहे गा ब्रोखतनति परिवासा यह तीन गना यह नगराव और सास्तर में मुद्रा और शाख और वैस्वी करन और भारती अर्थ विवस्ता यह रहेगा ठीक तो चलिए सेट बन पहला सेट में का सोल्यूशन देखते हैं तो यह कुछ निर्दे से निर्दे सब पढ़ लिजेगा पिछला सेट सब में भी समझा दियें क्या निर्दे से क्या मतलब किस अधिलगों परस्न की पांच परस्न का उत्तर देना है तो पहला कोशन है रीडर पेश्ट से आपका क्या अतात परिया है तो पस्व के पिलेग की बीमारी को रीडर पेश्ट कहते हैं जिससे अठारव सो नब्बे के दसक में हजारों में अफरीका के पस्व मर गये जिससे अस्थान की लोगों की आजिवीका और अर्थ वेवस्था पर बड़ा परभाव पड़ा तिये रीडर फेश्ट दूसरा कोशन है अधोगी करांती सरोपर्थम कबर कहां प्रारंभ होई तो अधोगी करांती सरोपर्थम 18. सताबदी के उत्तराध में इंगलेंड में प्रार परभाव इसके संस्थापक को थे तो भारति राष्ट कॉंगरिस की अस्थापना 1880 शीष्व में होई थे और इसके संस्थापक एओ यूम था इस थे आओ यूम पंच्वान पर कोशन लोगतंतर की दो चुनवतियों को लिखे लोगतंतर की दो चुनवतियां है उस्परदायक्त नागरीuates संपर्दायक्ते और दोमा न सब्ताया करें संगितोंDas क्षचव्छ आपका क्याहरा अहां प्रति बंध्य को हटानी के परिक्रिया को उदायरी करन कहा जाता है उसके बाद लगु उत्रिया है जिसमें पांच परसनी समय बनाना है साथ में से पांच लेकिन अभी हम साथों कोशन कराएंगे एक्जाम में आप पांच करियागा तीन नंबर का यह कोशन रहेगा एक कोशन तीन तीन दाइयों के लिए महत्पुन भूमिय का निर्वाह करते हैं और इसके दुआरा वीदेशी और देशी मालों का आयात निर्यात का काम कर सकते हैं अपने माल को किसी भी देश में बेच सकते हैं और इस तरह अंतराश्ट अस्तर पर विश्व के सभी लोग एक दूसरे पर करती इस पेनिंग जैनी मशीन एक समय में अनेक मजदूरों का कार्य लेती थी इसके कारण मजदूर की मांग घट गई पहला कारण था दूसरा बेरोजगारी के असंका से मजदूर वर्ग खासकर महिलाओं में नई पर धोगी की परती असंका व्याप्त थे जब उन काफी लंबी समय तक चलता रहा अगला कोश्चन है दस नंबर कोश्चन भारत में एक खाद फसल का नाम बताईए और उसे उगाने के लिए दो आवस्यक भागोलिक दसाओं को लिखे तो गेहूं एक खाद फसल खानेवाला फसल है गेहूं की खेती को उगानी का भागोलिक परिस्तिति क्या है तापमान गेहूं की एक सीदोसन कटीबंध ही फसल है इसके लिए 20 डिगरी सेलिश्यस तापमान होना अवश्यक है वरसा कितना है तो 50-75 सेंटीमेटर वरसा गेहूं के खेती के लिए आवस्यक है गेहूं के खेती में सीचाई के आवस्यक्ता पड़ती ह मीटी की सा ओनी जायए तक गेहू की खेती के लिए दोमट मीटी का होना अवसेक है मीटी में परियाप्त नमी तंडा मौसम गेहू की फ़सल के लिए जरूरी होता गानमर है गेहूं की फसल के पकते समय बादल रहित आकास आवश्यक है यान बादल नहीं निए आकास में गेहूं अधिकतर उत्तर परदेश, पंजजाब, हर्याना, राजिस्थान और विहार आदिशेद्रों में होती है अगला कोशन है ग्यारा नमर राजनितिक दल का क्या अर्थ होता है राजनितिक दल ऐसे लोगों के समुह को कहते हैं जो एक जैसी वीचार रखते हैं देश की समस्याओं पर एक मत होते हैं और देश की सत्ता पर अपना अधिकार जमाना चाहते हैं उनकी लोकतांत्रिक व्यवस्था को बनाने, चुनाओं लड़ने, समीधान ब लिए सासन विवस्ता आता यह जनता के परति उतरदाई है लोगतंत्रिक विवस्ता में जनता को सरकार के कारियों निर्णयों और नीतियों के बारे में जानने का अधिकार होता है सरकार कोई ऐसा कदम नहीं उठा सकती जो उन जनता की इक्षाओं के विरुद हो लोगतंत्र म जनता के कल्यान और विकास की जिमवारी भी सरकार पर होती है। इसके लिए सासन में जनता की भागीदारी सुनशित करना सरकार का दाइत हुआ है। इन दोनों परकार के लोगों के बीच मधियास्तना परदान करता है। जिनके पास अतिर क्यों विद्क भागीदारी सृधत जारे सरकते हुआ जिके घ्लते हैं। ऑल्टा हो जाता है थोड़ु से और उन ही जिन्हें धन के जरुरत होती है उन से ब्लमुम पराबता है धन उकरज लेने वालों से ब्लमुम सुद की उचांन दर लेती है जबकि यम्द करता हूं को वह सुद की कम दर देती तहूं अंदेता है और देता है। और इस परकार उनने के पास जढ़ आ इस सघ्माद में अधिशान हो जाता है, 7 सब वर्गों का ethnicity संगठन द्वारा अंत्राष्ट व्यपार को प्रोस्ताहन देने के लिए की गई इसका मुख्याल है स्विजर लेंड जेनेवा में हैं 20 व्यपार संगठन देशों के बीच व्यपार के समान रूप से विकास में मदद करता है दिर्ग उत्री परशन दिर्ग उत्री परशन या कोई लाब नहीं हुआ इसलिए उन्होंने अपना एक नया समू बना लिया जो जी 77 के नाम से परशिद है विकासिल्देश का यह समू है ठेक लोकतांत्रिक सासन व्यवस्थाओं के समक्च वीस्तार की चुनवती क्या है तो अधिकतर अधिकतर लोकतांत्रिक राज्यों के स स्थानी संस्थाओं को अधिक अधिकार देना और महिलाओं और पीछड वड़कों के उचित भागिदारी आधी ऐसी चुनवतियां है अगला प्रस्ण है 17 नंबर एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की क्या भूमीका है वीवेचना करना है एक अर्षवन मुद्रा की कर सकते हैं वह पार में मुद्रा की भूमीका मुद्रा के दुवर वेपारी क्रियाएं सरलता पूर्वक पूरी की जाती है क्योंकि मुद्रा की सहायता से एक अस्थान से वस्थान को करें करके दूसरे अस्थान पर विक्रई किया जा सकता है बजट निर्मान में मुद्रा क सरकारी का माप मुद्रा में किया जाता है जिसके दुरा करो की सरणिया सरलतापुर्वक मनाइ़ जाती है और है कि अल्याहि इसे का राष्ट की मूद्रा में म ब्रण की बहुमिक है देश के राष्ट आय की गनना मुद्रा में की जाती है जो कि देश की निवासियों का जीवन अस्तर परदर्सित करती है। मुद्रा की अनुपस्थिती में उत्वादन के अधनों को पारितोसिक परदान करना कठीन होता है। भारत में फोटो वोलोटाइल तकनीक उपलब्ध है जिसके दुवारा सूरी के प्रकास को सीधे विदूत में बदला जा सकता है। सूरी का प्रकास प्रकृति का एक मुफ्त उपहार है। इसलिए निम्न वर्ग के लोग आसानी से सूर उर्जा का लाब उठा सकते हैं। तकि कोईला पेट्रोलियम और प्रकृति गैस आधी उर्जा के सुरोत एक बार परियोग करने दुबारा परियोग में नहीं लाया जा सकता है। वहीं सूर उर्जा एक नवी करनी सुरोत है। इसे बार बार उप्योग जाया है। दुद के कोकीटानू रहिद बनाने सडको में रोसनी करने। यानि बीजली बन रहा है तो बीजली से जतना उप्योग होता है। सारा उप्योग सवरूर जासे कर सकते है। मानचीत्र के आधार पर चावल के मुख्य और गौन उत्वादक राज्यों को नाम लिखे। चावल के मुख्य उत्वादक राज्यों को नाम लिखना है। तो यह हो जाए गए यहाँ पिजित्र में दर साथ ना है ठीक है ठीक हैं त्रहाँ रहां उन्नी फो पैवला सेटका सोलीशन मीलते ने很 ऑले सब्सक्राइट वीडियो में दुसरा उन्न ले वीडियो में दूसरा रहां दिकलाव केमें ला अग्वाट्रों सेट करेंङकषीग